हेलो व्यूअर्स, आज हम बनाएंगे सुपर Tasty और healthy veg quesadillas. इसे आप चाहे तो एज अ lunch, dinner या फिर snacks के लिए बना सकते हैं। और अगर ये झटपट बनने वाली रेसिपी अगर आपको अच्छी लग रही है तो Subscribe ज़रूर कीजिए।
तो इसे बनाने के लिए सबसे पहले हम चपाती का डो रेडी कर लेंगे। आप चाहे तो यहाँ पे मैदा भी यूज़ कर सकते हैं, लेकिन healthy रखने के लिए मैंने यहाँ पे सिर्फ गेहूं का आटा यूज़ किया है। थोड़ा सा नमक डाल देंगे इसमें, एक चम्मच के जितना ऑयल और पानी डालकर इसका एकदम सॉफ्ट आटा लगा लेंगे।
इस आटे को हम ढक कर रख देंगे रेस्ट करने के लिए और उतने टाइम में इसका फिलिंग रेडी कर लेंगे। फिलिंग हमारा काफ़ी Protein rich होने वाला है, तो paneer को देख के आप समझ ही गए होंगे। यहाँ पे मैंने आधा कप paneer लिया है जिसे छोटे-छोटे क्यूब्स में कट कर लिया था। उसके बाद लिया है ग्रेट किया हुआ गाजर, शिमला मिर्च और प्याज को मैंने बारीक चॉप कर लिया है। आप चाहे तो कलरफुल बेल पेपर्स भी यूज़ कर सकते हैं। यहाँ पे बॉईल किया हुआ कॉर्न्स डाल देंगे।
उसके बाद सीजनिंग के लिए हम इसमें डालेंगे चिली फ्लेक्स और ऑरिगेनो। इस फिलिंग का स्वाद और भी बढ़ाने के लिए मैंने डाला है एक बड़ा चम्मच शेजवान सॉस, एक बड़ा चम्मच टोमेटो केचप और दो बड़े चम्मच के जितना मेयोनीस। अगर आप मेयोनीस अवॉइड करना चाहते हैं तो उसकी जगह आप चाहे तो हंग कर्ड भी यूज़ कर सकते हैं। अब इन सारी चीज़ों को अच्छे से मिक्स कर लेंगे और हमारा फिलिंग रेडी हो जाएगा।
मेयोनीज, शेजवान सॉस, इन सब में थोड़ा सा सॉल्ट होता है, इसलिए मैंने नमक ऐड नहीं किया है। लेकिन अगर आपको थोड़ा सा फीका लगे तो आप नमक ऐड कर सकते हैं इसमें। और भी कोई दूसरे vegetables हैं जो आप इसमें डाल सकते हैं तो वो भी ऐड कर लीजिए। वहीं दूसरी ओर हमने जो आटा लगाया था ना, वो भी अच्छे से रेस्ट हो गया है। अब इसकी हम छोटी सी लोई लेंगे और इसे बेल लेंगे। अगर आपके पास बची हुई रोटी रखी है ना, आप उसका भी यूज़ कर सकते हैं। यहाँ पे काम जल्दी हो जाएगा आपका। तो अब इस आटे की लोई में मैं सूखा आटा थोड़ा सा डस्ट कर लूँगी और फिर इसे एकदम पतला बेल लूँगी। ये जो quesadillas है ना, वो बहुत ही ज़्यादा Tasty बन के रेडी होते हैं, इसीलिए आप चाहे तो बिना झिझक इसे बच्चों को tiffin box में भी दे सकते हैं। इसमें इतने सारे vegetables हैं, paneer है, तो काफ़ी ज़्यादा healthy भी रहेगा। जब तक मेरा चपाती बेल के रेडी हो रहा है, यहाँ पे दूसरे तरफ मैंने पैन चढ़ा दिया है गैस के ऊपर और उसे गर्म करने रख दिया है। जैसे ही तवा गर्म हो जाए इसमें डाल देंगे हमारी चपाती और यहाँ पे मैंने फ्लेम को मीडियम रखा है। जैसे जैसे बबल्स आने लगे ना ऊपर, इसे टर्न कर दीजिए और फ्लिप करने के बाद हमने जो मिश्रण रेडी किया था ना vegetables और paneer का, वो डाल देंगे इसमें। और ये जो फिलिंग है ना, उसे डालने में ज़रा भी कंजूसी ना कीजिए, एकदम भर भर के ऐड कीजिए, तभी तो एकदम गजब का टेस्ट आएगा।
यहाँ पे मैंने चपाती के एक साइड में फिलिंग डाल दिया है और उसके बाद डाल देंगे ग्रेट किया हुआ चीज़। अब जो दूसरा साइड है ना हमारी चपाती का, उसमें मैं थोड़ा सा शेजवान सॉस स्प्रेड कर रही हूँ। शेजवान सॉस की जगह आप चाहे तो पिज़्ज़ा सॉस भी यूज़ कर सकते हैं। इस चपाती को हम फोल्ड कर लेंगे और इसे बटर लगा के हम दोनों तरफ से क्रिस्प होने तक सेक लेंगे।
गैस का फ्लेम यहाँ पे लो टू मीडियम ही रखिएगा ताकि अच्छे से क्रिस्प हो और जले नहीं, वरना हाई फ्लेम कर देंगे ना तो चपाती जल सकते हैं। ऐसे ही नीचे का साइड क्रिस्प हो जाए, हम पलट कर दूसरा साइड भी इसे पका लेंगे। देखिए कितनी अच्छी तरीके से यहाँ पे हमारा जो चीज़ है वो मेल्ट हो रहा है। बस अब इसे कट कीजिए और सर्व कीजिए। तो रेसिपी कैसी लगी मुझे बताना भूलिएगा नहीं comment box में, और अगर अच्छी लगी हो तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और Subscribe कीजिए। साथ ही bell icon को क्लिक करना भूलिएगा नहीं। बाय।